नमस्कार दोस्तों, classes Vineeta Chauhan dot com में आपका फिर से स्वागत करता हूं। हम लोग टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे थे और आज की जो टेस्ट सीरीज है उसका जो पहला क्वेश्चन है वो है राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा किला कौन सा है। पूछा गया है अपने को कि राजस्थान का जो दूसरा सबसे बड़ा किला है वो कौन सा है। एक नंबर पे बीकानेर किला दे रखा है, दो पे जैसलमेर किला दे रखा है, तीन पे कुंभलगढ़ किला दे रखा है, चार पे मेहरानगढ़ किला दे रखा है। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा जैसलमेर का किला। ठीक है, जो मेहरानगढ़ का जो किला है ये जोधपुर में अवस्थित है। कुंभलगढ़ का किला है ये राजसमंद में है। यहाँ से ये फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं, राजसमंद और ये जोधपुर। ठीक है, बीकानेर का आपको ध्यान में है ही, बीकानेर में है। जैसलमेर का जो किला है वो निन्यानवे बुर्जों वाला किला है। कितने बुर्ज? निन्यानवे। ये भी एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है जो आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। कौन सा किला गटबीटली के नाम से जाना जाता है? एक नंबर पे है लोहागढ़ भरतपुर, दो पे है तारागढ़ बूंदी, तीन पे है तारागढ़ अजमेर। तो राइट आंसर होगा गटबीटली के नाम से जो किला है वो है तारागढ़ अजमेर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मेहरानगढ़, जोधपुर किले और शहरों या जिलों के निम्नलिखित जोड़े में से कौन सा मिलान सही ढंग से मेल नहीं खाता है? यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा जोड़ा मेल नहीं खाता है। तो एक नंबर पे है तारागढ़ बूंदी, दो पे है गागरोन झालावाड़, तीन पे है सोनारगढ़ जैसलमेर, चार पे है कुंभलगढ़ उदयपुर। तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा कुंभलगढ़, क्योंकि कुंभलगढ़ उदयपुर में ना होकर राजसमंद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था? पूछा गया है कि मेहरानगढ़ दुर्ग का निर्माण किसने करवाया था। एक नंबर पे है राव मालदेव ने, दो पे है राव चंद्रसेन ने, तीन पे है राव जोधा ने और फोर्थ नंबर पे है राव सिया ने। तो राइट आंसर होगा राव जोधा ने। यहाँ से आपको एक और फैक्ट ध्यान में रखना है, चौदह सौ उनसठ में इसका निर्माण करवाया गया था। और जो मेहरानगढ़ का दुर्ग है वो चिड़िया टूंक की पहाड़ी पर स्थित है, चिड़िया टूंक।
ठीक है, और मेहरानगढ़ के दुर्ग को मयूर ध्वजगढ़ के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में ते, निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? पूछा गया है सही सुमेलित नहीं है। क्वेश्चन बहुत ही बारीकी से पढ़ना है। क्या पूछा गया है? सुमेलित नहीं है। तो सज्जनगढ़ है उदयपुर में है, ये तो सही है। दो नंबर पे है नाहरगढ़ अजमेर, तीन नंबर पे है मेहरानगढ़ जोधपुर, फोर्थ नंबर पे है लोहागढ़ भरतपुर। तो अपना हाँ जो यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है वो है नाहरगढ़ अजमेर, क्योंकि जो ये नाहरगढ़ है ये जयपुर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, नाहरगढ़ फोर्ट जयपुर में स्थित है। और नाहरगढ़ जो दुर्ग है इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि यहाँ पर एक जैसे नौ महल स्थित है। कितने महल? नौ महल स्थित है। नेक्स्ट, कैला देवी का विश्व प्रसिद्ध मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? एक नंबर पे है सवाई माधोपुर, दो पे है करौली, तीन पे है अलवर, फोर्थ पे है भरतपुर। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा करौली। और जो यहाँ से एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि कैला देवी के जो भक्त है वो लांगुरिया गीत गाते हैं। कौन सा गीत? लांगुरिया गीत। पूछा जाता है एग्जाम में कि लांगुरिया लोकगीत किससे संबंधित है, तो वो है कैला देवी से। ठीक है, नेक्स्ट एक और फैक्ट कैला देवी से आप ध्यान में रख सकते हो, वो है कि ये जो कैला देवी है ये त्रिकूट की पहाड़ी पर स्थित है, यानी ये त्रिकूट पर्वत पर स्थित है। त्रिकूट पर्वत ये पूछा गया है एग्जाम में कि कैला देवी का मंदिर कौन सी पहाड़ी पर स्थित है, तो त्रिकूट पर्वत पर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? एक नंबर में है तिलवाड़ा बाड़मेर, दो पर है नगलाजाज भरतपुर, तीन पे है सातू गांव जालोर, चार नंबर पे है पांचोटा गांव जालोर। तो राइट आंसर निकलेगा यहाँ से तिलवाड़ा बाड़मेर। एक यहाँ पे कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन होता है, तो मल्लीनाथ जी का तो सबको पता रहता है कि मल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वो तिलवाड़ा बाड़मेर में है, लेकिन तल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? तल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है, इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे। अगर आपको नहीं आएगा तो फिर मैं उसका रिप्लाई नेक्स्ट वीडियो में आपको करूँगा। ठीक है, तो आपको बताना है कि तल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है। नेक्स्ट, वेणेश्वर धाम किन तीन नदियों के संगम पर स्थित है?
एक नंबर ऑप्शन है सोम माही पार्वती, दो पे है माही कोठारी पार्वती, तीन पे है सोम जाखम पार्वती, चार पे है सोम माही जाखम। तो मैंने ये क्वेश्चन पहले भी बताया था जब हम लोग लाइब्रेरियन ग्रेड सेकंड की टेस्ट सीरीज सॉल्व कर रहे थे, तो उस टाइम पे मैंने बताया था कि जो वेणेश्वर धाम है वो सोम माही जाखम नदियों के संगम पर स्थित है। और इनको याद करने की विधि मैंने बताई थी समझ। क्या बताई थी? समझ। स से तो सोम, म से माही और ज से जाखम, इन तीनों नदियों का जहाँ पर मिलन होता है वहीं पर वेणेश्वर धाम स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट, पुष्कर के ब्रह्मा मंदिर के अतिरिक्त राजस्थान में ब्रह्मा जी का दूसरा मंदिर कहाँ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में पुटअप हो सकता है। यानी यहाँ पर पूछा गया है कि दूसरा मंदिर कहाँ है, तो ए ऑप्शन है ओसिया, दो है आसोत्रा, तीन है आशापूर्ण, फोर है डिग। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आसोतरा। ये आसोतरा कहाँ पड़ता है? ये बाड़मेर में पड़ता है। ये फैक्ट आपको ध्यान में रखने, आसोतरा बाड़मेर में, क्योंकि कभी कभार आसोतरा ना देके एग्जाम में बाड़मेर डायरेक्ट दिया जाता है कि दूसरा मंदिर कहाँ है, बाड़मेर में। ओसिया जो है ये जोधपुर में है और डिग है ये भरतपुर में है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिपुरी त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? एक नंबर पे है बांसवाड़ा, दो पे है जयपुर, तीन पे है उदयपुर, चार पे है राजसमंद। तो राइट आंसर होगा त्रिपुरा सुंदरी का जो मंदिर है वो बांसवाड़ा में है। और त्रिपुरा सुंदरी माता की जो खास बात है वो यह है कि इनकी पीठ के ऊपर श्री यंत्र अंकित है। बहुत ही अच्छा फैक्ट है कि कौन सी माता की पीठ पे श्री यंत्र अंकित है, तो वो है त्रिपुरा सुंदरी माता। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मंदिर स्थान का सही सुमेलित नहीं है, यानी मंदिर दे रखा है और मंदिर से संबंधित स्थान गिवन है और पूछा गया है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। ठीक है, तो ए पे है द्वारिकाधीश कांकरोली, ये तो राइट है। दो है सुंदा माता मंदिर भीनमाल जालोर, ये भी सही है। आई माता मंदिर बिलाड़ा जोधपुर, ये भी सही है। ज्वाला माता मंदिर तलवाड़ा, ये गलत है। ज्वाला माता का जो मंदिर है ये जोबनेर में है।
जोबनेर में स्थित है। आई माता का मंदिर बिलाड़ा, बिलाड़ा जोधपुर में पड़ता है। आई माता से रिलेटेड फैक्ट आपको ध्यान में रखना है, ये सीरवियों की कुल देवी है, जो सीरवी जाति है उनकी ये कुल देवी है, ठीक है। और ये कांकरोली जो है ये राजसमंद में पड़ता है, राजसमंद। नेक्स्ट, प्राचीन तंबिक शक्तिपीठ सुंदा माता का मंदिर कहाँ स्थित है? ये ऑप्शन है जालोर में, दो है जोधपुर जिले में, तीन झुंझुनू जिले में, फोर सीकर जिले में। तो जो सुंदा माता का जो मंदिर है वो है जालोर में। कहाँ पर है? जालोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, चार चौमा मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? एक नंबर पे है कोटा, दो नंबर पे है बूंदी, तीन नंबर पे है झालावाड़, चार नंबर पर है सीकर। तो राइट आंसर निकलेगा कोटा। जो चार चौमा का मंदिर है वो कोटा जिले में स्थित है। यहाँ से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं ये कि चार चौमा का मंदिर कहाँ पर है, बाडोली का मंदिर कहाँ पर है, एकलिंगनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है। मंदिर से हमेशा मोस्टली अधिकांशतः डायरेक्ट क्वेश्चन ही पुटअप होते हैं। नेक्स्ट, लटियाल देवी का मंदिर स्थित है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो एक नंबर पे है रणकपुर, दो पे है आबू, तीन पे है फलोदी, चार पे है नागौर। तो राइट आंसर इसका होगा लटियाल देवी का जो मंदिर है वो है अपना फलोदी में। कहाँ पर? फलोदी में। और ये कल्ला जाति की कुलदेवी है, कल्ला जाति की जो कुलदेवी है वो लटियाल देवी ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणकपुर के जैन मंदिर में कितने खंभे हैं? तो इसका जो राइट आंसर निकलेगा वो निकलेगा चौदह सौ चौवालीस खंभे। कितने? चौदह सौ चौवालीस। तो रणकपुर का जैन मंदिर का जो वास्तुकार था वो किसके समय में मतलब रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण हुआ? तो वो राणा कुंभा का मंत्री था धारणक शाह।
धारणक शाह के शिल्पकार थे देपाक। तो मोस्ट फैक्ट है कि रणकपुर के जैन मंदिर का जो शिल्पकार है उनका क्या नाम है, तो उनका जो नाम है वो है देपाक। तो शिल्पकार देपाक हो गए और मंत्री राणा कुंभा के धारणक शाह हो गए। तो रणकपुर के जैन मंदिर का निर्माण धारणक शाह के समय में देपाक के द्वारा करवाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूलगिरी जैन मंदिर कहाँ स्थित है? फर्स्ट में है उदयपुर, टू में है धौलपुर, थ्री में है जोधपुर, फोर्थ में है जयपुर। तो राइट आंसर बनेगा जयपुर, यानी फोर्थ नंबर अपना राइट आंसर हो जाएगा। चूलगिरी के जो जैन मंदिर है कहाँ है? जयपुर में। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, बारह में स्थित किस मंदिर में देवी की पीठ की पूजा होती है? तो इसका जो राइट आंसर निकलेगा वो निकलेगा एक नंबर, एक नंबर राइट आंसर। यहाँ पर जो विभीषण जी का मंदिर है ये कोटा में है और सावित्री जी का जो मंदिर है ये पुष्कर में है, पुष्कर अजमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाकसू का शीतला माता का मंदिर किसने बनवाया था? तो चाकसू की जो शीतला माता का जो मंदिर है, ऑप्शन है मान सिंह प्रथम, दो पे है प्रताप सिंह, तीन पे है सवाई जय सिंह, चार पे है माधो सिंह। तो राइट आंसर होगा फोर्थ नंबर माधो सिंह। जो शीतला माता है ये कुम्हार जाति है, कुम्हार जाति की कुलदेवी है, ठीक है। और शीतला माता का जो मंदिर है वो चाकसू जयपुर में स्थित है। और जो शीतला माता है इसका जो वाहन है वो गधा है। तो यहाँ से ये दो तीन फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट, रेगिस्तान का जलमहल किसे कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के दृष्टिकोण से कि रेगिस्तान का जलमहल किसे कहा जाता है। एक नंबर पे है सरडा, एक नंबर पे है सरडा पानी की बावड़ी, दो पे है बटाड़ो का कुआं बाड़मेर, तीन पे है रानी जी की बावड़ी, चार पे है महिला बाग झालरा जोधपुर। तो राइट आंसर यहाँ से निकल के आएगा फ्रेंड्स बटाड़ू का कुआं बाड़मेर। जो रानी जी की बावड़ी है ये बूंदी में है और इसका जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि इसे बावड़ियों का सिरमौर कहा जाता है, यानी बावड़ियों का जो सिरमौर है वो रानी जी की बावड़ी बूंदी है, ठीक है। सरडा रानी की जो बावड़ी है वो टोडा राय सिंह टोंक में है। तो ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि सरडा रानी की जो बावड़ी है वो कहाँ पर है? टोडा रायसिंह टोंक। बटाड़ू का कुआं कहाँ पर है? एग्जाम में ऐसा भी पूछा जा सकता है, तो बाड़मेर आपको ध्यान में रखना है। और सबसे बड़ी जो विशेषता है वो ये है कि इसे रेगिस्तान का जल महल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा चांदी का पात्र कहाँ रखा हुआ है? एक नंबर सिटी पैलेस जयपुर, दो है खेतड़ी झुंझुनू, तीन है हरस की पहाड़ियाँ सीकर, चार है lake palace Udaipur. Right answer एक number city palace Jaipur. Next, Hawa Mahal का निर्माण करवाया गया। First option Sawai Jai Singh, second Ram Singh, third Pratap Singh, fourth Man Singh. तो इसका जो निर्माण है वो प्रताप सिंह के द्वारा करवाया गया। यहाँ से दोस्तों आपको दो तीन फैक्ट ध्यान में रखना है कि जो हवा महल है वो पांच मंजिला इमारत है और हवा महल का जो वास्तुकार था वो लाल खां था, लाल खां। और जो पांच मंजिला इमारत है इनका जो सबसे निचली जो इमारत है स्टेप बाय स्टेप आपको ध्यान में रखना है, फिर उससे ऊपर की इमारत कौन सी है, फिर उससे ऊपर की और सबसे टॉप इमारत कौन सी है। तो जो सबसे ऊपर ही ऊपर जो इमारत है वो है हवा महल, हवा मंजिल। जो सबसे ऊपर वाली है उसको हवा मंजिल बोलते हैं, उससे नीचे वाली को प्रकाश, उससे नीचे वाली को विचित्र, हवा प्रकाश विचित्र और उससे नीचे वाली को रत्न, और जो सबसे नीचे वाली जो मंजिल है उसको शरद या प्रताप। तो एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि हवा महल की जो सबसे नीचे वाली जो मंजिल है उसको किस नाम से जाना जाता है, तो उसको शरद या प्रताप के नाम से जाना जाता है। ये फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोगी महल स्थित है। एक नंबर पे चित्तौड़गढ़, दो पे रणथंभौर, तीन पे लोहागढ़, चार पे नाहरगढ़। तो राइट आंसर होगा रणथंभौर। यहां से आप ध्यान में रख सकते हो रनिहाड़ तालाब, सुपारी महल, ये भी रणथंभौर दुर्ग में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, चित्र पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है। एक नंबर पे है चंद्रमहल पैलेस, दो पे विजय मंदिर पैलेस, तीन पे सामोद महल, चार पे उम्मेद भवन पैलेस। जो राइट आंसर है वो है उम्मेद भवन पैलेस। नेक्स्ट, सुमेलित कीजिए। फतेह प्रकाश पैलेस, एक तरफ पैलेस का नाम दे रखा है, पैलेस या महल का नाम, और दूसरी तरफ दे रखा है अपने को स्थान या जिले का नाम कि कौन सा पैलेस कहाँ पर स्थित है। तो एक बार इनका मिलान करके देख लेते हैं कि जो फतेह प्रकाश पैलेस है यह है चित्तौड़गढ़ में। एक बार मिलान करते हैं। जो फतेह प्रकाश महल पैलेस है वो चित्तौड़गढ़ में है। सुख महल पैलेस बूंदी में है। तो यहाँ से अपना आंसर निकल के आ जाएगा। केसर विलास पैलेस है ये सिरोही में है। किशोरी महल है ये भरतपुर में है। तो आंसर निकल के आया बी डी ए सी। तो दो नंबर अपना राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रसिद्ध चौरासी कंबू की छतरी कहाँ स्थित है? एक नंबर पे कोटा, दो पे झालावाड़, तीन पे जयपुर, फोर्थ पे बूंदी। तो राइट आंसर बनेगा बूंदी। यहाँ से आप ध्यान में रख सकते हो बत्तीस कंबू की जो छतरी है वो रणथंभौर में है, रणथंभौर। और जो टहला की छतरियां हैं, टहला व मूसी रानी की छतरियां ये अलवर में है। कहाँ पर है? अलवर में है। नेक्स्ट, जयपुर स्थित स्थित गेटोर की छतरियां किस वंश से संबंधित है, यानी किस राज परिवार से संबंधित है? गेटोर की छतरियों के बारे में पूछा गया है। ऑप्शन आपके सामने है। ए पे है हाडा, दो पे है सिसोदिया, तीन पे है परमार, चार पे है कछवाहा। तो राइट आंसर होगा fourth number Kachwaha. Next question है, राजस्थान में बड़ा बाग छतरियां कहाँ पर अवस्थित है? एक नंबर जैसलमेर, दो बीकानेर, तीन अलवर, चार बाडोली। तो बड़ा बाग की जो छतरियां हैं वो जैसलमेर में हैं। और इसी के साथ आपको एक और फैक्ट ध्यान में रखना है कि जो छार बाग की जो छतरियां हैं, छार बाग ये कहाँ पर है? तो ये कोटा जिले में है। बड़ा बाग की छतरियां जैसलमेर में और छार बाग की जो छतरियां हैं वो कोटा जिले में स्थित है। दोनों में काफ़ी कंफ्यूज रहता है और डाउट हो जाता है कि छारबाग की छतरियां कहाँ पर है और बड़ा बाग की छतरियां कहाँ पर है। तो जो बड़ा बाग की जो छतरियां हैं वो तो जैसलमेर में है और जो छारबाग की जो छतरियां हैं वो कोटा जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, patwar की हवेली कहाँ स्थित है? ऑप्शन है एक नंबर उदयपुर, दो जैसलमेर, तीन जोधपुर, चार झुंझुनू। तो जो राइट आंसर होगा वो होगा जैसलमेर। patwar की हवेली का निर्माण सेठ गुमान चंद बापना के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, भित्ति चित्रण की दृष्टि से कहाँ की हवेलियां प्रसिद्ध है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। एक नंबर ऑप्शन है शेखावाटी, दो है जैसलमेर, तीन है उदयपुर, चार है Bikaner. Right answer Shekhawati. Next, किसने टोंक में नृत्य, गायन और संगीत के लिए एक शानदार हॉल सुनहरी कोठी? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है सुनहरी कोठी वाला, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है कि सुनहरी कोठी का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया और ज़्यादातर पूछा जाता है कि सुनहरी कोठी कौन से ज़िले में स्थित है। तो पहले तो इसका आंसर फाइंड करते हैं। ए नंबर ऑप्शन है नवाब वाजिद अली शाह, दो है नवाब आमिर खान, तीन है नवाब बिरजिस, चार है नवाब मोहम्मद इब्राहिम अली खान। तो राइट आंसर होगा फोर्थ नंबर। और साथ में ये फैक्ट ध्यान में रखना है कि जो सुनहरी कोठी है वो टोंक में स्थित है। कहाँ पर? टोंक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, स्थापत्य कला से जुड़ी हवेलियां व उनके स्थानों को सुमेलित कीजिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो उदयपुर दे रखा है, सामने नथमल की हवेली दे रखी है, जैसलमेर दे रखा है, सामने बागोर की हवेली दे रखी है, जैसलमेर दे रखा है और लालचंद टड्डा दी हवेली दे रखी है, फलोदी दे रखा है और सलीम सिंह की हवेली दे रखी है। तो यहाँ से एक में तो एक जो उदयपुर है वहाँ पे बागोर की हवेली स्थित है और जो जैसलमेर है यहाँ पर नथमल की हवेली स्थित है और जो सालिम सिंह की हवेली है वो भी जैसलमेर में ही है और जो लालचंद टड्डा की जो हवेली है ये भी ही फलोदी में स्थित है। तो ऑप्शन देखते हैं कौन सा राइट होगा। ऑप्शन अपना राइट हो जाएगा। एक बार दोबारा मिलान करके देख लेते हैं।
कि जो नथमल, जो बागौर की हवेली है ये उदयपुर में है और सालिम सिंह की जो हवेली है ये जैसलमेर में है और नथमल की हवेली है ये भी जैसलमेर में है और फलोदी में है लालचंद टड्डा की हवेली। तो राइट आंसर हो जाएगा अपना दो चार एक तीन, यानी तीन नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट, चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में पुटअप होता है। चांद बावड़ी कहाँ स्थित है? एक नंबर पे है आमेर, दो पे है सीकर, तीन पे है आभानेरी, फोर्थ पे है इनमें से कोई नहीं। तो चांद बावड़ी जो स्थित है वो आभानेरी दौसा में है। जो आभानेरी है ये दौसा में पड़ता है। एक यहाँ से चांद बावड़ी के साथ में आपको ध्यान में रखना है भांडारेज की बावड़ी कहाँ पर स्थित है, कौन से जिले में भांडारेज की बावड़ी स्थित है, तो वो है दौसा जिला। नेक्स्ट, सुमेलित कीजिए। एक तरफ विरासत का नाम है, दूसरी तरफ स्थान गिवन है। तो जो गज गाजनेर नहीं है, ये गजनेर है, गजनेर। गजनेर का जो महल है ये बीकानेर में है। किराड़ू का जो मंदिर है ये बाड़मेर में है। जग मंदिर है ये उदयपुर में है। तो यहाँ से जो राइट आंसर निकलेगा वो निकलेगा तीन एक दो, तीन एक दो यानी तीन नंबर। अब यहाँ से अपने को ध्यान में रखना है कि जो किराड़ू का मंदिर बाड़मेर है इसे राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है, राजस्थान का खजुराहो, ठीक है। और राजस्थान का जो मिनी खजुराहो है वो भंडदेवरा मंदिर बारां को कहा जाता है, यानी मिनी खजुराहो भंडदेवरा मंदिर जो बारां जिले में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस किले के लिए कहा गया था कि बाकी सब किले नंगे हैं जबकि ये बख्तर बंद है? काफी बार एग्जाम में रिपीट होता है ये क्वेश्चन। एक नंबर पे है चित्तौड़गढ़ किला, दो पे है आमेर किला, तीन पे है रणथंभौर किला, फोर्थ पे है कुंभलगढ़ किला। जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा रणथंभौर का किला। जो रणथंभौर का किला है ये सवाई माधोपुर में है और इसका जो निर्माता है वो जयंत है। जयंत के द्वारा रणथंभौर के किले का निर्माण करवाया गया। कौन सी पहाड़ी पे है? रणथंभ की पहाड़ी पर रणथंभौर का किला अवस्थित है। आमेर का किला है ये जयपुर में है। कुंभलगढ़ का किला मैंने पहले बता ही दिया है। कुंभलगढ़ के किले से आप फैक्ट ध्यान में रख सकते हो कि जो कुंभलगढ़ का जो किला है वो राजसमंद में है और इस किले के अंतर्गत कटारगढ़ का दुर्ग स्थित है।
जिसे मेवाड़ की आंख कहा जाता है, मेवाड़ की आंख। तो ये दो तीन फैक्ट है, अच्छे फैक्ट है, आप इनको ध्यान में रख सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फाइव, रणथंभौर के दुर्ग का पतन कब हुआ? तो एक नंबर पे है ग्यारह जुलाई तेरह सौ ग्यारह ईस्वी को, दो पे है ग्यारह जुलाई तेरह सौ सोलह ईस्वी, थ्री नंबर है ग्यारह जुलाई तेरह सौ अट्ठारह ईस्वी, फोर्थ नंबर है ग्यारह जुलाई तेरह सौ एक ईस्वी। तो राइट आंसर होगा फोर्थ नंबर। तेरह सौ एक में हमीर देव व अलाउद्दीन खिलजी के बीच में युद्ध हुआ और इसी युद्ध को रणथंभौर साखे के नाम से जाना जाता है, जो तेरह सौ एक में हुआ था। नेक्स्ट, राजस्थान के किस गढ़ को धार धार गढ़ के नाम से भी जाना जाता है? एक नंबर है भटनेर का किला, दो है गागरोन का किला, तीन है रणथंभौर का किला, फोर्थ है चौमुहा गढ़। तो राइट आंसर चौमुहा गढ़, चौमू जयपुर को धार धार गढ़ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबुल फजल के किस दुर्ग के बारे में लिखा है कि ये इतनी ऊंचाई पर स्थित है कि नीचे से ऊपर देखने पर सर की पगड़ी नीचे गिर जाती है? तो एक नंबर पे है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, दो पे है कुंभलगढ़ दुर्ग, तीन पे है मेहरानगढ़ दुर्ग, चार पे है रणथंभौर दुर्ग। राइट आंसर कुंभलगढ़ दुर्ग। कुंभलगढ़ दुर्ग का जो शिल्पकार था वो मंडन था। बहुत ही अच्छा फैक्ट है मंडन। और कुंभलगढ़ के किले की जो दीवार है इसकी लंबाई है छत्तीस किलोमीटर। दोनों फैक्ट बहुत ही अच्छे फैक्ट है, जिसे इसके बारे में कहा जाता है कि इस दीवार के ऊपर चार घुड़सवार एक साथ चल सकते हैं। कितने घुड़सवार? चार घुड़सवार। नेक्स्ट क्वेश्चन, कटारगढ़ दुर्ग का हिस्सा है। एक नंबर चित्तौड़गढ़, दो गागरोन, तीन कुंभलगढ़ और फोर्थ अचलगढ़। अभी थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया था और क्वेश्चन सामने आ ही गया है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा तीन नंबर कुंभलगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले को जल दुर्ग की श्रेणी में रखा जा सकता है? एक नंबर है कुंभलगढ़ दुर्ग, दो है मेहरानगढ़ दुर्ग, तीन है गागरोन का किला, चार है नागौर का किला। तो राइट आंसर होगा तीन नंबर गागरोन का किला, जो काली सिंध काली सिंध व आहू नदियों के संगम पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह किला जिसकी आज़ादी की अस्मिता की रक्षा के लिए वहां के ठाकुरों ने गोला बारूद खत्म होने पर दुश्मनों पर चांदी के गोले दागे हैं, तो वो किला कौन सा है? एक नंबर पे है चूरू का किला चूरू, दो पे है केसरोली का किला केसरोली, तीन है लोहागढ़ का किला भरतपुर, फोर्थ नंबर पे है जूनागढ़ का किला बीकानेर। तो राइट आंसर बनेगा चूरू का किला चूरू, जिसका निर्माण ठाकुर खुशहाल सिंह के द्वारा करवाया गया था। किसके द्वारा? ठाकुर खुशहाल सिंह। यह भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बसंती नामक किले का निर्माण करवाया था। एक नंबर पे है राणा प्रताप ने, दो पे है राणा कुंभा ने, तीन पे है महारावल तेज सिंह ने, फोर्थ पे है बिसल देव ने। तो यहाँ से जो अपना आंसर बनेगा वो बनेगा राणा कुंभा, यानी दो नंबर राइट होगा। नेक्स्ट है, कौन सा किला पहले बोरासवाड़ा के नाम से जाना जाता था? बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बोरासवाड़ा पूछा गया है। एक नंबर पे है टोटगढ़, दो पे है आमेर, तीन पे है तारागढ़, चार पे है सोनागढ़। तो राइट आंसर होगा टोटगढ़, ये अजमेर में पड़ता है। कहाँ पर? अजमेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बात दोस्तों, अगर आपको ये टेस्ट सीरीज पसंद आ रही है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, लाइक करो, और अगर चैनल पर अगर आप नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो इसी के साथ अपना जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है ईगल की पहाड़ी पर निम्नलिखित में से कौन सा किला स्थित है? एक नंबर पे है जयगढ़, दो पे है चित्तौड़गढ़, तीन पे है सोनारगढ़। तो इसका अपना राइट आंसर होगा जयगढ़ का किला। एक नंबर जयगढ़ का किला राइट आंसर होगा, जो जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट, चित्तौड़गढ़ किले के निम्नलिखित मंदिरों में से कौन सा एक जैन मंदिर है? एक नंबर पे है कुंभ श्याम जी मंदिर, दो पे है सतबिस देवरी, तीन पे है समिदेश्वर मंदिर, चार पे है तुलजा भवानी मंदिर। तो राइट आंसर होगा सतबिस देवरी, जो चित्तौड़गढ़ में स्थित है। तुलजा भवानी का मंदिर भी इम्पोर्टेंट है, ये भी एग्जाम में काफ़ी बार पूछा हुआ है, तो ये भी चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में स्थित है। तुलजा भवानी का जो मंदिर है चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है।
45 नंबर क्वेश्चन है, हरणी महादेव मंदिर स्थित है। एक नंबर भीलवाड़ा, दो चूरू, तीन बांसवाड़ा, चार सीकर। तो राइट आंसर होगा हरणी महादेव का जो मंदिर है ये भीलवाड़ा में स्थित है, तो एक नंबर अपना राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया था? बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। एक नंबर पे है श्रीनाथ जी का मंदिर नाथद्वारा, दो है बांडासा जैन मंदिर बीकानेर, तीन है सांवलिया जी मंदिर चित्तौड़गढ़, चार है जामेश्वर महादेव मंदिर उदयपुर। तो राइट आंसर बनेगा बांडासा जैन मंदिर बीकानेर, यानी दो नंबर अपना राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शासक ने टोंक, टोंक में प्रसिद्ध मंदिर श्री कल्याण जी का निर्माण करवाया था? कल्याण जी के मंदिर से रिलेटेड क्वेश्चन है। एक नंबर है राव सुरजन हाडा ने, दो है राजा दिग्व ने, तीन है महाराणा प्रताप ने, चार है महाराणा राज सिंह ने। तो राइट आंसर होगा दो नंबर। नेक्स्ट, मंदिरों और स्थानों या जिलों के निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं करता है? करता है। तो एक नंबर पे है तुलजा भवानी मंदिर चित्तौड़गढ़, ये तो सही है, अभी जस्ट थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया है। दो नंबर पे है तनोट माता मंदिर जैसलमेर, तीन नंबर पे है उषा मंदिर बयाना और चार नंबर पे है जगत शिरोमणि मंदिर टोंक। तो राइट आंसर हो जाएगा जगत शिरोमणि मंदिर टोंक। उषा मंदिर बयाना में पड़ता है, ये भी राइट है। तनोट माता का मंदिर जैसलमेर में पड़ता है, ये भी राइट है। तुलजा भवानी का मंदिर चित्तौड़गढ़ में पड़ता है, ये भी राइट है। तो अपना जो सही आंसर होगा वो होगा फोर्थ नंबर। यहाँ से एक दो फैक्ट आप ध्यान में रख सकते हो। जो तनोट माता का मंदिर है इसे थार की वैष्णो देवी कहा जाता है, थार की वैष्णो देवी, ठीक है। और राजस्थान की जो वैष्णो देवी है वो आबरुद्ध माता का मंदिर है जो जैसलमेर में है, उन्हें कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, मातृकुंडिया मंदिर किस जिले में स्थित है? ए उदयपुर, दो राजसमंद, तीन भीलवाड़ा, चार चित्तौड़गढ़। तो राइट आंसर हो जाएगा चित्तौड़गढ़। नेक्स्ट, उदयपुर के निकट एकलिंग जी का मंदिर किस शासक ने बनवाया था? एक नंबर राणा कुंभा ने, दो राणा सांगा ने, तीन राणा उदय सिंह ने, चार बप्पा रावल ने। तो राइट आंसर होगा बप्पा रावल। फोर्थ नंबर अपना राइट आंसर हो जाएगा।
जो एकलिंग जी का जो मंदिर है इसे उदयपुर के महाराजाओं का या राजाओं का कुल देवता, कुल देवता कहा जाता था या कुल देवता, यानी उदयपुर के जो राजा थे वो एकलिंगनाथ जी के मंदिर को अपना कुल देवता मानते थे। और एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर है उसका निर्माण बप्पा रावल के द्वारा करवाया गया था। इसी के साथ दोस्तों अपनी 50 क्वेश्चंस की टेस्ट सीरीज कंप्लीट हो जाती है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना अगर आप चैनल पे नए हो तो, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। दोस्तों काफ़ी मेहनत से वीडियो बनाया जाता है, अगर आप लोग इन इसे शेयर नहीं करोगे तो कैसे पार पड़ेगी। तो मेरी आपसे ये पर्सनली रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।